So everyone welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बच्चों। और आज हम शुरू करने वाले हैं चैप्टर नंबर 10 जो कि है microbes in human welfare. अब बहुत सारे बच्चों के मन में ये सवाल होगा कि हमने बायोटेक्नोलॉजी क्यों नहीं शुरू किया। तो बच्चों जी टर्म टू में आने वाले हैं छह चैप्टर, तो फटाफट से छोटे छोटे मोटे मोटे खोटे खोटे जो चैप्टर्स उनको करके अलग करते हैं, फिर हम बायोटेक्नोलॉजी के उस यूनिट के दोनों चैप्टर करके उसको खत्म करेंगे, ठीक है। तो ये छोटा चैप्टर है इसलिए ये ज़्यादा समय नहीं लेगा, तो फटाफट इसको कंप्लीट करते हैं। उससे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर आप बनना चाहते हैं डॉक्टर या इंजीनियर तो क्यों नहीं आते हैं Magnet Brains में और हमारी वेल क्वालिफाइड टीम को फॉलो करते हैं। और अगर मैं आपको ये बोल रही हूँ तो डेफिनेटली आपको करना चाहिए अगर आप अपने आप अपने करियर में सक्सेस पाना चाहते हैं। बिना टाइम गवाए मैं शुरू करूंगी आज का चैप्टर जो कि है चैप्टर नंबर टेन, वो है microbes in human welfare, ठीक है। ये जो चैप्टर है बेसिकली हेल्थ एंड डिजीज हम लोगों ने कंप्लीट किया। हेल्थ एंड डिजीज भी कहीं ना कहीं माइक्रोब्स पे ही तो बेस था, है कि नहीं, ठीक है। हमने जितनी सारी बीमारियां पढ़ी वो सारी माइक्रोब्स से ही तो हो रही थी। तो पहला जो चैप्टर है इसी से रिलेटेड ही था, मतलब बेसिकली हम वहां पर भी माइक्रोब्स के बारे में ही तो पढ़ रहे थे, बस प्रॉब्लम ये थी कि वहां पर हम माइक्रोब्स का जो है प्रकोप पढ़ रहे थे, यहाँ पे स्कोप पढ़ रहे हैं, दोनों में फर्क है। प्रकोप का मतलब आपको बिल्कुल तंग कर देना, परेशान कर देना, जिंदगी से त्रस्त कर देना, आपको मार डालना, ये है आपका। ये कहानी हमने कहाँ पढ़ी थी, हेल्थ एंड डिजीज में। पर आज हम इसके स्कोप पढ़ेंगे कि ऐसा नहीं है कि सारे जो माइक्रोब्स होते हैं वो बेकार ही होते हैं, कुछ माइक्रोब्स जो होते हैं बड़े बेहतरीन भी होते हैं। और आज के इस चैप्टर में हमको माइक्रोब्स के बारे में ही पढ़ना है। अब आपको आगे माइक्रोब्स के बारे में भी कुछ कहानी सुनाती हूँ। जब मैं पीजी कर रही थी तो मेरे एक आ, मतलब कहो प्रोफेसर थे, वो प्रोफेसर ऐसे बोलते हैं जैसे भगवान हर जगह होता है ना वैसे माइक्रोब्स हर जगह होते हैं। समझ में आई बात? जैसे भगवान को आप देख नहीं सकते वैसे नेकेड आई से तो माइक्रोब्स को भी नहीं देख सकते। तो माइक्रोब्स जो होते हैं, अच्छा यही भगवान जब जो है गुस्सा आ जाए तो आपको श्राप भी मिलता है, यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही है। तो माइक्रोब्स जो होते हैं वो अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के हो सकते हैं। माइक्रोब्स जो होते हैं वो हर जगह एनवायरनमेंट पाए जाते हैं, एवरीवेयर, हर जगह माइक्रोब्स पाए जाते हैं, उनको कोई नहीं रोक सकता है बच्चों, ठीक है। आप कहाँ कहाँ पाए जा सकते हैं, मतलब कि ग्लेशियर्स, जहां पर ठंडे पानी में, ठंडे बर्फ में कोई सरवाइव नहीं कर सकता, वहां पर ये सरवाइव कर सकते हैं। हॉट वाटर स्ट्रीम स्ट्रीम में, जहां पर गर्म पानी में, झरनों पे, जहां पर आदमी की हड्डियां गल जाएं, इतना गर्मी रहती है, तो वो यहां पर भी सरवाइव कर लेते हैं। मतलब बेसिकली जहां पर नॉर्मल इनहेबिटेट हो ही नहीं सकता वहां पर ये माइक्रोब्स पाए जा सकते हैं। माइक्रोब्स की अलग अलग कैटेगरी है, I don't think so कि मुझे वो आपको बताने की जरूरत है बच्चों। सो, मैं सबसे पहले बता दूं, क्योंकि देखो बच्चों आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं ना, बेसिकली इससे आप बहुत कुछ सीखेंगे। क्या सीखेंगे बच्चों?
आप इससे रिवाइज कर पाएंगे अपना क्लासिफिकेशन भी, ठीक है। इस चैप्टर से आप अपना क्लासिफिकेशन भी रिवाइज कर पाओगे, ठीक है। तो माइक्रोब्स की अगर मैं कैटेगरी की बात करूं, ठीक है, अगर मैं माइक्रोब्स की कैटेगरी की बात करूं तो माइक्रोब्स की अलग-अलग कैटेगरी होती है। जैसे कि माइक्रोब्स क्या हो सकते हैं, microbes can be of bacteria, ठीक है, microbes can be of protozoa, ठीक है, ये भी हो सकते हैं माइक्रोब्स, और microbes can be of fungi, ठीक है, एंड माइक्रोब्स जो है it can be of unicellular algae too, ठीक है, it may be algae too. और माइक्रोब्स के अंदर हम किसके बारे में बात करेंगे, वायरसेस के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। So these are the microbes जो कि नॉर्मली नेकेड, नेकेड आई से नहीं दिखाई देते, पर टर्म आपको जो अब लर्न करनी है वो है ये कि ये यूबिक्यूटस होते हैं बच्चों। क्या होते हैं? यूबिक्यूटस। ओहो हो हो, ये क्या होते हैं बच्चों? They are ubiquitous. Ubiquitous का मतलब क्या होता है? सर्वव्यापी, ठीक है। ये क्या होते हैं? सर्वव्यापी, ठीक है। तो ये होते हैं सर्वव्यापी, ये हर जगह पाए जाते हैं, ठीक है। समझ आ गई बात। तो पहले चैप्टर में, इसके पहले के चैप्टर में हम लोगों ने ये पढ़ा कि माइक्रोब्स जो होते हैं वो हर समय अच्छे नहीं होते, वो बहुत सारी बीमारियां कॉज करते हैं, जैसे कि डायरिया, डिसेंट्री, एचआईवी, हेपेटाइटिस, बहुत सारी। पर यहाँ पर हम जो है माइक्रोब्स के बेनिफिट पढ़ने वाले हैं बच्चों। इस चैप्टर में हमको बेनिफिट्स पढ़ने हैं कि माइक्रोब्स के एग्जैक्टली बेनिफिट क्या होते हैं। समझ रहे हो बात को? इसमें हम लोगों को ये सारी चीजें पढ़नी है। डन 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 डन। चलो अब इस चैप्टर की भूमिका तो मैंने आपको क्या बताया। अच्छा, वायरसेस के बाद इन्फेक्शियस एजेंट और कौन हो सकते हैं? विरियॉन्स भी हो सकते हैं, ठीक है। और क्या हो सकते हैं? प्रियॉन्स भी हो सकते हैं। विरियॉन्स और प्रियॉन्स के बारे में क्या, देखो वायरस में क्या होता है, वायरस में प्रोटीन, ठीक है, ध्यान से सुनो, वायरस में प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड दोनों होता है, पर वीरियॉन में सिर्फ न्यूक्लिक एसिड होता है बच्चों जी, और प्रियॉन में सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन होता है। तो ये भी इन्फेक्शियस एजेंट हो सकते हैं। सो ये सारे एजेंट जो अभी बोर्ड पर लिखे हुए हैं दे आर माइक्रोस्कोपिक। ये क्या है बच्चों? ये हैं आपके माइक्रोस्कोपिक, ठीक है। ये सब क्या है बच्चों? माइक्रोस्कोपिक है। ये नेकेड आईज से आपको दिखाई नहीं देते, पर ये सब जगह प्रेजेंट हो सकते हैं। जहां ना जाए हाथ वहां जाए माइक्रोब, ठीक है। ये वाली कहानी, जहां ना जाए भगवान वहां जाए माइक्रोब वाली कहानी है। नाउ इस चैप्टर का अब हम पढ़ेंगे बाइफर्केशन की हमको किस किस चीजों में माइक्रोब्स को इस्तेमाल करना है। नॉट इवन द एनवायरमेंट बच्चों, इवन आपके शरीर में कितने माइक्रोब्स है यार, मतलब मुंह में इतने माइक्रोब, इंटेस्टाइन में इतने माइक्रोब, मतलब तुम सोचो कि अगर ई कोलाई नहीं होता तो तुम अपने खाने के बल्क को कभी नहीं कम कर पाते। जो इतना सारा खाते हो ना वो कभी भी कम नहीं हो पाता बच्चों। तो क्या करते फिर, इतनी सारी पॉटी करते, ठीक है। अब उतनी सारी पॉटी करते तो फिर क्या होता, तुम थक जाते, दो घंटे तक बाथरूम में बैठे रहते। तो इसलिए माइक्रोब्स का बहुत बड़ा रोल है। पर ये तो ई कोलाई की बात हुई।
ऐसे ही इकोलाई के बड़े सारे स्ट्रेन हैं, जैसे कि हीमोरेजिक इकोलाई, पैथोजेनिक इकोलाई, बहुत सारे। तो हर इकोलाई अच्छा है ये जरूरी नहीं है, बहुत सारे इकोलाई तो आपको डायरिया कॉज करते हैं, आपको मार डालते हैं। तो इसका मतलब ये कि एक ही बैक्टीरिया के अलग-अलग स्ट्रेन खतरनाक भी हो सकते हैं और बेनिफिशियल भी हो सकते हैं। ये शरीर चलता फिरता फिरता इंक्यूबेटर है, इसकी हर जगह पे माइक्रोब्स बने होते हैं, but they are healthy microbes जो आपको नॉर्मल एनवायरनमेंट में सर्वाइव करने में मदद करते हैं और जिसकी वजह से आप अच्छे से सर्वाइव करते हो और आपका microbial flora, inhabit, inhabited flora जो होता है, फ्लोरा का मतलब जो पॉपुलेशन आपके अंदर रह रही है वो सब मेंटेन रहती है, और अगर वो मेंटेन रहेगी तो आपका जो है इकोलॉजिकल बैलेंस जो शरीर के अंदर चल रहा है वो कभी भी खराब नहीं होगा और जो धीरे-धीरे जो बैक्टीरिया काम कर रहे हैं वो करते रहेंगे। ठीक है, चलिए इस चैप्टर के कंटेंट के बारे में बात कर रही हूँ तो हमको ये समझ में आया कि इस चैप्टर में we have to learn the benefit of microbes, ठीक है, और इस चैप्टर के कंटेंट में what we have to learn, ये एक मेजर कंसर्न है कि इसमें हमको पढ़ना क्या है। अब सबसे पहली दिक्कत जो है, दिक्कत नहीं अच्छी है, इस चैप्टर में सबसे पहले हम माइक्रोब्स को पढ़ेंगे किसमें, Human Welfare में। Human Welfare तो चैप्टर ही है। ह्यूमन सबसे पहले क्या होता है, मतलब अगर मैं बोलूं <clears throat> कोई आदमी बहुत अमीर है, कोई आदमी बहुत गरीब है, कोई आदमी कैसा भी है, मैं हूं, तुम हो, कोई भी हो, ये सारे लोग जो है किस पर डिपेंड करते हैं बच्चों, आपके घर पे, ठीक है, हाउस, ठीक है, मतलब घर जो है, घर एक मंदिर है, घर एक पूजा है, लोग ऐसे ही नहीं कह देते। सो हाउस होल्ड, ठीक है, we all are dependent on the household thing, we are dependent on खाना हाउस का, we dependent on every curd house का, चीज, पनीर, ये सब घर पे ही बनाते हैं अपन, ठीक है। तो अब हमको ये देखना है कि जो माइक्रोब्स है उनका रोल आपके घर में क्या है, ठीक है, माइक्रोब्स इन हाउस होल्ड, ठीक है। इसके अंदर बहुत सारी चीजें हमको पढ़नी, चीज पढ़नी है, पनीर डेयरी में पढ़ना है इनको, हमको चॉकलेट्स में पढ़ना है, हमको बहुत सारी चीजें हमको पढ़नी है, डन है। सो, अब हमको ये, मैं आपको ये बता रही थी कि माइक्रोब्स जो हैं वो हाउस होल्ड में, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे हाउस होल्ड में, ठीक है, मतलब घर एक मंदिर में माइक्रोब का क्या रोल है, मतलब अगर आपका माइक्रोब नहीं होता तो घर पे दही नहीं बनती रे, चीज नहीं बनती, पनीर नहीं बनती, ठीक है ना। उसके बाद हम पढ़ेंगे माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रीज, ठीक है। अब हम क्या पढ़ेंगे बच्चों जी, हम पढ़ेंगे माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रीज, ठीक है, माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रीज, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे माइक्रोब्स जो होते हैं वो इंडस्ट्री में क्या रोल प्ले करते हैं, ठीक है। मतलब कि आपने देखा होगा कि बहुत सारी इंडस्ट्री में यार, सोप इंडस्ट्री में और आपका, अम, एसिड इंडस्ट्री में, फिनाइल इंडस्ट्री में, केमिकल इंडस्ट्री में, एंटीबायोटिक्स बनाने में बहुत जगह माइक्रोब्स का रोल है, ठीक है। तो इंडस्ट्रीज में क्या रोल होता है बच्चों, उसके बाद we have to learn what, ओहो, ठीक है। उसके बाद हमको यहाँ पढ़ना है microbes ठीक है, microbes in sewage treatment, in sewage treatment, ठीक है, मतलब आपके पानी को ट्रीट करने में कितना बड़ा रोल है, ठीक है, ये हमको देखना है कि आपके पानी को ट्रीट करने में कितना बड़ा रोल है। समझ में आ रही बात? सो microbes का हमको सीवेज ट्रीटमेंट में, मतलब तुम सोचो कि एक इंडस्ट्री है जिसमें इतना सारा पानी हमने आपके नॉर्मल वाटर बॉडी में मिला दिया, अगर हमने नॉर्मल वाटर बॉडी में पानी को मिला दिया जो गंदा पानी है, तो तुम सोचो कि जो वहां पर रहने वाले जीव जंतु हैं उनको कितना बड़ा लॉस होगा यार, ठीक है, बड़ी समस्या है। तो ऐसे में हमको microbes का इस्तेमाल करते हैं हम सीवेज ट्रीटमेंट में, ये एक बहुत बड़ा रोल है। उसके बाद हम पढ़ेंगे बच्चों जी किसमें, microbes as a biocontrol agent, microbes as a biocontrol. इसका मतलब समझे, सोचो हमको खेत का कोई माइक्रोब मारना है या किसी चीज का हमें कोई माइक्रोब मारना है और उसको मारने के लिए हम एक माइक्रोब यूज कर रहे हैं, रा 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 रा, ये मतलब घोर अनर्थ चल रहा है, मतलब एक इंसान को तुमने अपॉइंट किया दूसरे इंसान का मर्डर करने के लिए, ठीक है, हाँ वो इंसान ज्यादा पापी होगा इसलिए तुमने मर्डर करने के लिए अपॉइंट किया है, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे आपका बायो फर्टिलाइजर, ठीक है। उसके बाद इस चैप्टर में हमको डिस्कस करना है बायो फर्टिलाइजर्स के बारे में। So this is the chapter content जो हमको अभी डील करना है। तो हाउस होल्ड में हमको बहुत सारी चीजें पढ़नी है, जैसे कि क्या क्या बनाते हैं फर्मेंट करके, इडली डोसा बनाते हैं, जलेबी बनाते हैं, पनीर बनाते हैं, चीज बनाते हैं, दही बनाते हैं, योगर्ट बनाते हैं, मठा बनाते हैं, बहुत सारी चीजें बनाते हैं। इंडस्ट्री में अच्छा फर्मेंट करके घर पे हम शराब भी बना सकते हैं, जो लोग जो है महुआ एक फ्रूट होता है उससे बनाते हैं तो शराब भी बन सकती है। इंडस्ट्री में अल्कोहल इंडस्ट्री हो गई, बेकरी इंडस्ट्री हो गई, सब जगह माइक्रोब का यूज है, ठीक है। सीवेज ट्रीटमेंट में गंदे पानी जो कि मेन वाटर बॉडी में मिला रहे हो उसको साफ करना बहुत जरूरी है, और उसमें भी सीवेज का जो बल्क होता है उसको कम करने में माइक्रोब का बहुत बड़ा रोल है। Microbes as a bio control, एक माइक्रोब का इस्तेमाल कर रहे हो दूसरे माइक्रोब को मारने के लिए तो एज अ बायो कंट्रोल। और बायो फर्टिलाइजर में हम पढ़ेंगे बहुत सारे माइक्रोराइजास के बारे में, और इसका लेक्चर इलेवेंथ क्लास में मैंने बना रखा है, इसमें माइक्रोराइजा हमको पढ़ना है बच्चों, ठीक है। इसमें हमको बहुत सारे टाइप के माइक्रोराइजा, बहुत सारे आपके सिलेबस में नहीं है, पर इसमें हमको माइक्रोराइजा के बारे में पढ़ना, और इलेवेंथ क्लास में माइक्रोराइजा का लेक्चर मैंने पढ़ा रखा है, तो आप वहां से जाके देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए ये कहानी क्लियर हो गई, इस चैप्टर में हमको ये ये कंटेंट डील करना है। तो चलिए अब शुरू करते हैं आगे की कहानी जो हमारी स्लाइड्स में लिखे हुए हैं। चैप्टर का कंटेंट देखिए क्या क्या, same to same, exact same. सबसे पहले माइक्रोब्स इन हाउस होल्ड, ये लिखा मैंने कि घर पर क्या इस्तेमाल है, ठीक है। फिर इंडस्ट्रीज में क्या इस्तेमाल है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज होती है जिसमें microbes का बहुत बड़ा इस्तेमाल होता है यार, बिना माइक्रोब के कहानी नहीं हो सकती। एंटीबायोटिक बिना माइक्रोब के नहीं बन सकता, ठीक है, वैक्सीन बिना microbes के नहीं बन सकते। सीवेज ट्रीटमेंट में बायोगैस, अच्छा एक और छूट गया था यहाँ पे जो मुझे लिखना था, वो है बायोगैस, ठीक है। बायोगैस में भी हम माइक्रोब का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है।
डन है। उसके बाद हमें बात करनी है बायो कंट्रोल एजेंट और एज अ बायो फर्टिलाइजर। तो हाउस होल्ड पहले लेक्चर, इंडस्ट्रियल दूसरा लेक्चर, सीवेज तीसरा लेक्चर, चौथा लेक्चर बायोगैस, पांचवा लेक्चर बायो कंट्रोल और छठवां लेक्चर ये। तो कोशिश करेंगे कि 6 से 8 लेक्चर में इस पूरी कहानी को खत्म किया जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जिस प्रकार से भगवान हर जगह प्रेजेंट रहते हैं बच्चों जी, वैसे ही माइक्रोब भी हर जगह प्रेजेंट रहते हैं बेटा जी। कहाँ मैम, कहाँ मैम? मिट्टी में। मतलब मिट्टी तो जैसे मान लो एयर के बाद मिट्टी एक ऐसा सोर्स है, सॉइल एक ऐसा सोर्स है जहां पर सबसे अधिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं। एयर में सबसे ज्यादा, उसके बाद सॉइल में। इवन अगर आप किसी पेट्री डिश को, लुक एट this, मैंने पहली स्लाइड में ये लगाया भी था, जैसे ये पेट्री कहाँ गया यार, ओके लुक एट दिस, ये है एक ब्लड अगार मीडियम। अगर इसमें कुछ मत लगाओ और इसको एनवायरनमेंट में रख दो और 15 घंटे तक रखे रहने दो, उसके बाद जाके इंक्यूबेटर में रख दो, तो एक दिन बाद निकालोगे ना तो उसमें बहुत सारी ऐसी कॉलोनीज दिखाई देंगी और ये जो व्हाइट व्हाइट आपको दिख रहा है, they are what, they are micro organism, जो ये इंडिकेट करते हैं कि एयर में बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, तो हर जगह प्रेजेंट होते हैं, वाटर में, एयर में, सॉइल में, एवरीवेयर, ठीक है। उसके बाद ये आपके अंदर भी प्रेजेंट हो सकते हैं और दूसरे एनिमल्स के अंदर भी प्रेजेंट हो सकते हैं बच्चों। डन। ये तुम्हारे शरीर के अंदर हो सकते हैं और एनिमल्स के शरीर के अंदर भी हो सकते हैं। ये उन जगहों पे भी हो सकते हैं बच्चों जी जहां पर कोई लाइफ नहीं पाई जाती, जैसे हॉट वाटर स्ट्रीम में इलेवेंथ क्लास में पढ़ा रखा है मैंने कि हॉट वाटर स्ट्रीम में पर्पल सल्फर बैक्टीरिया पाए जाते हैं, ग्लेशियर्स में, एवरीवेयर, ठीक है। जहां एयर है तो पाया जाएगा, नहीं है तो भी पाया जाएगा वहां, ठीक है। तो कहाँ कहाँ है बच्चों, देखो इनसाइड द ग्लेशियर अगर टेम्परेचर 100 डिग्री से भी ज्यादा है तो वहां भी, सॉइल के बहुत अंदर, under the layer of snow, ठीक है, इतना थिक स्नो भी पाए जाते हैं जहां पे मान लो 10-10 किलो, 10-10 मीटर तक की थिकनेस है, क्या नाम है दैट स्नो की, वहां पे भी पाए जाते हैं, ठीक है। इवन हाईली एसिडिक एनवायरनमेंट में भी ये पाए जाते हैं, ठीक है। डन है बच्चों जी। Microbes belongs to the diverse group, जैसे कि बैक्टीरिया, ये भी पढ़ा है, बैक्टीरिया किस ग्रुप का है। इस चैप्टर से आपको बहुत कुछ और लर्न करने के लिए मिलेगा, क्या पता है आप थोड़ा थोड़ा सा लर्न कर पाओगे क्या, क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो bacteria, monera, fungi, fungi, protozoas and microscopic plant, जिसके अंदर हम एल्गीज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। वायरसेस, वायरॉइड्स एंड प्रियॉन्स जो होते हैं ये भी अमंग माइक्रोब भी काउंट किए जाते हैं क्योंकि ये भी इन्फेक्शियस होते हैं। तो जिनको आपको नाइकेड आई से नहीं दिखा रहे हैं, दिख पा रहे हैं और दे आर फायदेमंद और they are infectious, they all are microbes, ठीक है। नाउ अब अगर मैं बात करूं कि मैं क्या लैब में बैक्टीरिया उगा सकती हूँ, ठीक है, बिल्कुल आसानी से, सबसे आसानी से लैब में बैक्टीरिया ही उगता है, ठीक है। देखो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि मुझे किसी भी चीज का इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन करना है, सपोज दैट कि मैंने एक्स प्रकार की एंटीबायोटिक चाहिए मुझे और मैं चाहती हूं कि कोरोना ट्रीटमेंट के लिए एक एंटीबायोटिक आ जाए, जो कि इम्पॉसिबल टाइप की चीज़ है, पर मैं बोल रही हूँ कि मैं चाहती हूँ कि कोविड के ट्रीटमेंट के लिए एक एंटीबायोटिक मुझे मिले, तो क्या हम सीधे जो है जाके इंडस्ट्री पे एक्सपेरिमेंट करते हैं? जी नहीं, सबसे पहले हम लैब में एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं बच्चों, सबसे पहले हमको एक्सपेरिमेंट कहाँ करना पड़ता है? सबसे पहले एक्सपेरिमेंट हमको करना पड़ता है लेबोरेटरी में। लेबोरेटरी के बाद हम करते हैं स्मॉल स्केल प्रोडक्शन, ठीक है। स्मॉल स्केल का स्केल प्रोडक्शन का मतलब ये है कि पहले एक या दो बैचेस बना के देखते हैं कि सही बन रहा है या नहीं बन रहा है, उसके बाद इसका जो है लार्ज स्केल प्रोडक्शन किया जाता है। तो अगर आपको ये लगता है कि हमें कोई चीज़ बनानी है और सीधे इंडस्ट्री में जाके बनाने लगते हैं, तो ऐसा नहीं है। सबसे पहले लोग कहते हैं ना this method is tested and whatever जो ठीक है, तो टेस्टेड का मतलब कहाँ टेस्ट कर रहे हो? लैब में। तो लेबोरेटरी जो जगह है वहां पर किसी भी चीज़ को बेहतरीन तरीके से पहले प्रूव किया जाना चाहिए। जब भी हम किसी बैक्टीरिया पे स्टडी कर रहे हैं तो पहले उसको मीडियम में उगाना चाहिए। मीडिया क्या होता है, जैसे कि आपने देखा होगा, लुक एट this, यहाँ पर एक मीडिया है, तो मीडिया एक ब्लड अगार है, कुछ नहीं होता, अगार एक सॉलिडिफाइंग एजेंट है और इस प्लेट प्लेट पर हम एक मीडिया बनाते हैं, ठीक है। मीडिया में वो सारी चीज़ें होती हैं जो एक बैक्टीरिया की ग्रोथ करने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। तो उस पर हम लोगों ने उगा लिया, उसके बाद जो भी बैक्टीरिया उगाना है उसका एक कॉलोनी डाल दी, एक उठाया कॉलोनी डाल दी, कहाँ से उठाया, दूसरी प्लेट प्लेट पे था, नहीं था तो और भी मेथड है जिससे हम उगाते हैं वो बताऊंगी मैं आपको। फिर डाल दिया हमने और छोड़ दिया, देखा तो सुबह उसकी मल्टीप्लिकेट कर गई बैक्टीरिया की कॉलोनी और हर जगह जो है ग्रो हो गया, ठीक है। नाउ फंजाई को भी हम कल्चर पे उगा सकते हैं, ठीक है, प्रोटोजोआस को भी हम लैब में ग्रो कर सकते हैं, वायरसेस को भी जो है, अच्छा ये सब जो है बेसिकली नॉर्मल कल्चर की बात करूं, ठीक है, ये लेबोरेटरी में उगाए जा सकते हैं, नॉर्मल कल्चर में ये उगाए जा सकते हैं, कोई टेंशन कोई परेशानी नहीं। पर अगर मैं बात करूं वायरस, विरॉइड्स और प्रियॉन्स की, तो वायरसेस के लिए स्पेशल सेल कल्चर चैम्बर्स बनता, चैम्बर बनता है जहां पे नॉर्मल एरिएशन वगैरह अलाउड नहीं होता, तो ये बहुत ही स्पेसिफिक लैब में उगाए जाते हैं, ठीक है, ओके। नाउ इसलिए वायरसेस के लिए वैक्सीन बनाना ये सब चीजें थोड़ा डिफिकल्ट होता है, एंटीबायोटिक तो हर कभी आती रहती है, okay. These three viruses, viroids, prions cannot be cultured in the cell-free extract. Cell-free extract का मतलब ये है कि if we want, क्यों नहीं होता ऐसा? क्योंकि वायरस जो होता है इसको मल्टीप्लिकेट करने के लिए किसी की मशीनरी चाहिए होती है, ठीक है। मतलब ये तुम्हारे अंदर घुस रहा है तो तुम्हारी मशीनरी को यूज कर रहा है, और किसी और के अंदर घुसेगा तो उसकी मशीनरी को यूज करेगा। इसका मतलब ये कि इनको ग्रो करने के लिए आपको लिविंग सेल चाहिए, और इनको बाजू वालों को, बाकी बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, फंगस, इन सबको ग्रो करने के लिए आपको सेल फ्री मीडियम, मतलब सेल नहीं भी होगी, आप उसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट दे दोगे तो भी वो ग्रो हो जाएंगे, सेल की जरूरत नहीं है, पर इनको सेल के अंदर ही ग्रो होते हैं, ठीक है। Most of other microbe can be grown on the nutrient medium, जैसे, और ये कॉलोनीज बनाते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल बैक्टीरिया एंड फंजाई, ठीक है। बैक्टीरिया एंड फंजाई को ग्रो करने का तरीका मैं बताऊं, जैसे मान लो, ठीक है, सपोज that कि मैंने किसी <clears throat> प्लेट को जिसमें न्यूट्रिएंट मीडियम भरा हुआ है उसको मैंने हवा में रख दिया, रख दिया। उसके बाद मैंने उसको 24 घंटे के लिए छोड़ दिया, ठीक है, 24 घंटे में मत छोड़ो, 8-10 घंटे तक छोड़ दिया और उसके बाद उसको इंक्यूबेटर में जाके रख दिया और फिर 15-20 घंटे बाद या 24 घंटे बाद उसको बाहर निकाला। अब मैंने जब बाहर निकाला तो उसमें अलग-अलग कलर की कॉलोनीज बनी थी। कॉलोनीज कैसे दिखेंगी वो पहली स्लाइड में आपने देखा। अब मेरा, मैं सोच रही हूँ कि ये वाला बैक्टीरिया तो इस कलर का होगा, मैंने उस कलर की कॉलोनी को उठाया, लूप होता है एक, ठीक है, वायर का लूप होता है, तो, अम, उठाया अपन ने, उठा के अपन ने एक पेट्री प्लेट में रखा और उसको पूरे पेट्री प्लेट में ऐसे घुमा दिया। एक कॉलोनी उठाई और उस कॉलोनी को ऐसे ऐसे घुमाया, इमल्सीफाई किया, फैला दिया और उसके बाद पूरे पेट्री प्लेट उसी लूप से ऐसा ऐसा कर दिया। This is called as streaking, ठीक है, मतलब समझे ये प्लेट है, यहाँ पर एक जो है कॉलोनी उठाई, यहाँ पे इसको थोड़ा मिक्स किया और मिक्स करने के बाद यहीं से ऐसा लूप उठाना नहीं और ऐसे ऐसे कर देना है। अब यही जो पूरा बैक्टीरिया सब जगह फैला दिया, इसको 24 घंटे तक इंक्यूबेटर में रख दो। जब आप सुबह उठोगे तो जहां जहां पर आपने लूप घुमाया होगा वहां वहां पर आपको ऐसे ऐसे बैक्टीरिया ग्रो हुए दिखाई देंगे, ठीक है, समझ में आई बात। और जो बैक्टीरिया ग्रो हुए उन्हें हम कॉलोनीज कहते हैं, ठीक है। और ये नेकेड आई से कॉलोनीज तो दिख सकती हैं पर इसके अंदर जो बैक्टीरिया है वो आपको नहीं दिखेगा, उसके लिए आपको स्टेनिंग करनी पड़ेगी और माइक्रोस्कोप के माध्यम से देखना पड़ेगा, ठीक है। You, it is very useful, ठीक है। अगर आप कल्चर नहीं कर पा रहे हैं, जैसे मान लो किसी को सूसू में इन्फेक्शन लग रहा है तो पहले सूसू का टेस्ट होगा, सूसू को कुछ नहीं करना है, पेट्री प्लेट में उगाओ, उसमें कौन से बैक्टीरिया उग रहे हैं, ये देखो कॉलोनी, लोग कॉलोनी देख के बता देते हैं कि ये, ये वाला बैक्टीरिया, उसको उठाया, स्टेनिंग की, दिख गया आपको मॉर्फोलॉजी की वो कैसा दिख रहा है, ठीक है। Now microbes are the causal agent of most the infectious agent. Normally जो microbes होते हैं वो इन्फेक्शियस एजेंट होते हैं बच्चों, इन्फेक्शन कॉज करते हैं। आपने कितने सारे बैक्टीरिया पढ़े, वायरल इन्फेक्शन पढ़ा, बैक्टीरियल इन्फेक्शन पढ़ा, फंगल इन्फेक्शन पढ़ा, प्रोटोजोअल इन्फेक्शन पढ़ा, आपने सारे इन्फेक्शन पढ़े कि नहीं पढ़े? सो microbes जो होते हैं जनरली वो इन्फेक्शन कॉज करते हैं, ठीक है। They also been use by the human and nature in many important process, जैसे कहा कहा होम्स में, इंडस्ट्रीज में, एग्रीकल्चर में, सीवेज ट्रीटमेंट में, हर जगह तो ये यूज किए जाते हैं। एग्रीकल्चर में एज अ बायोकंट्रोल एजेंट, ठीक है, हर जगह ये यूज किए जाते हैं। नाउ अब हम आपका इसी पार्ट का एनसीईआरटी वाला हिस्सा पढ़ते हैं। ये देखिए तो बच्चों जी, अब इंट्रोडक्टरी पार्ट में आपके एनसीईआरटी में क्या लिखा है एक बार समझ लेते हैं। Besides macro, macroscopic plants and animals, microbes are the major component of the biological system on this earth. तो प्लांट और एनिमल के अलावा भी आसपास जो है कुछ ऑर्गेनिज्म है जिनका बहुत बड़ा रोल है। You have studied about the diversity of living organism in the 11th. Do you remember which kingdoms among the living organism contain microorganism? बताओ कौन कौन सा? मोनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई और थोड़े से एल्गीज, ओके, जो कि प्लांट में आते हैं। Which are of the which are the ones that are only microscopic? Monera, Monera में सारे माइक्रोस्कोपिक होते हैं। Microbes are present in everywhere, soil, water, air, inside the bodies, ठीक है, प्लांट की बॉडीज में, एनिमल की बॉडी में, यहाँ पर वहां पे पाए जाते हैं जहाँ कोई लाइफ फॉर्म फॉर्म नहीं होती, जैसे कि कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, सेम एज it is slide में लिखा था, ठीक है, जैसे कि ग्लेशियर्स में पाए जाते हैं जहाँ पे 100 डिग्री टेम्परेचर होता है, सॉइल के अंदर होते हैं, बहुत मीटर जहाँ बर्फ की परत होती वहां होते हैं, ठीक है।
एसिडिक एनवायरनमेंट में होते हैं। बहुत सारे डाइवर्जन्स हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के, जैसे protozoa, bacteria, fungi, microscopic animal, plant viruses, viroids, prions, ठीक है। ये याद रखना कि वायरसेस, वायरॉइड्स एंड प्रियॉन्स, इनको आप नॉर्मल मीडिया में नहीं उगा सकते, इनके लिए सेल चाहिए हमको, सेल के अंदर ही ग्रो होते हैं। वायरसेस वो होते हैं जिनमें प्रोटीन और आपका न्यूक्लिक एसिड दोनों होता है, मतलब प्रोटीन का कवर होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है, हमने एचआईवी वगैरह पढ़ा हुआ है। और वायरॉइड्स वो होते हैं जो सिर्फ न्यूक्लिक एसिड होते हैं, और प्रियॉन्स वो होते हैं जो कि प्रोटीन होते हैं। Some of the microbes are shown in 10.1 and 10.2। आइए देखते हैं, I know 10.1 का देखते हैं। जैसे कि अगर आप यहाँ पर देख रहे हो तो ये रॉड शेप का बैक्टीरिया है बच्चों, ठीक है। ये क्या है, एनसीईआरटी का हर चीज आपको पता होना चाहिए क्योंकि इसी से पेपर आने वाला है। ये है आपका रॉड शेप्ड बैक्टीरिया। क्या है बच्चों, रॉड शेप बैक्टीरिया, डन। ये है आपका रॉड शेप बैक्टीरिया है, डन है। उसके बाद ये है स्फेरिकल शेप का बैक्टीरिया, स्फेरिकल शेप्ड बैक्टीरिया, ठीक है। आपको पता है कि जब भी हम रॉड शेप बैक्टीरिया बोलते हैं तो उस शेप का नाम होता है, यहाँ पे नहीं लिखा एनसीईआरटी में, पर बता दूं मैं आपको, बैसिलस, ठीक है, बैसिलस, ओके। जो लंबे लंबे बैक्टीरिया दिख रहे हैं वो होते हैं बैसिलस, और जो स्फेरिकल शेप के बैक्टीरिया दिखते हैं इनको हम कहते हैं कोकाई। क्या कहते हैं, कोकाई, जैसे स्ट्रेप्टोकोकस, स्टेफाइलोकोकस, कोकस मतलब राउंड वाले, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो इस बैक्टीरिया के अंदर आपको फ्लैजिला दिख रहा होगा, जैसे विब्रियो, ठीक है, और जैसे कि कंपाइलोबैक्टर, ऐसे बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं जिनमें आपको दिखाई दे सकता है फ्लैजिला, ठीक है। तो ये आपकी एनसीईआरटी बता रही है। 1500 एक्स पे अगर देखेंगे, एक्स का मतलब होता है जितना ज्यादा आप एक्स बढ़ाते जाते हो तब माइक्रोस्कोप का रिजोल्यूशन बढ़ता है, उतनी छोटी चीजें आप इमेज मैग्नीफाई करके देख सकते हैं, ठीक है। 50,000 एक्स पे आपको, ठीक है, एक रॉड शेप का बैक्टीरिया इस तरीके का दिखाई देता है। एक्स का मतलब होता है रिजोल्यूशन पावर। अगर आप बहुत ज्यादा रिजॉल्व करके देखेंगे तो मतलब और ज्यादा मैग्निफिकेशन बढ़ाएंगे तो आपको बैक्टीरिया ऐसे दिखाई देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर 10.2 में ये क्या है बच्चों, बैक्टीरियोफाज है, ठीक है। बैक्टीरियोफाज में पिन होता है जिससे वो अटैच होता है। यहाँ पर हेड में जो है इसका जेनेटिक मटेरियल होता है, पिन से वो ऐसे करके ऐसे से पंप करता है और जेनेटिक मटेरियल सेल के अंदर छोड़ देता है, ठीक है। ये बैक्टीरियोफाज हुआ। उसके बाद ये वाला जो वायरस है ये है एडिनो वायरस, ठीक है, ये है एडिनो वायरस और एडिनोविरिडी फैमिली का, डेंगू का फैमिली, फ्लेविविरिडी का है वो डेंगू, तो ये एडिनोविरिडी फैमिली का वायरस है। और ये अगर आप देख रहे हैं तो ये TMV virus, tobacco mosaic virus, जो कि टोबैको में मोज़ेक बीमारी कॉज करता है, जिसमें हमको क्लस्टर टाइप का दिखाई देने लगता है टीएमवी वायरस, ठीक है। नाउ अभी मैं आपको क्या बता रही थी, मैं आपको बता रही थी कि जो आ, ऑर्गेनिज्म होते हैं वो किसी न्यूट्रिएंट मीडिया में ग्रो किए जाते हैं। तो अगर आप ये देखोगे, ये ग्रे ग्रे कलर का ये है इसका बच्चों न्यूट्रिएंट मीडिया। ये क्या है बच्चों, इसका न्यूट्रिएंट मीडिया है और वाइट वाइट कलर की इसकी कॉलोनीज है। क्या है बच्चों इसकी कॉलोनीज, ठीक है, दिस इज कॉलोनीज। अब यहाँ से लूप होता है, ठीक है, ओके, नाइक्रोम लूप कहते हैं उसको हम। नाइक्रोम लूप को अच्छे से हीट करो ताकि ऐसा ना हो कि उठाया ज़्यादा गर्म हुआ तो ये मर जाएंगी, तो पहले ठंडा करो, उसके बाद ऐसे करके एक कॉलोनी उठाओ, फिर दूसरी प्लेट में ऐसे ऐसे स्ट्रीक करो और फिर उसको 24 घंटे के लिए आपके इंक्यूबेटर में रख दो। उठाओगे तो तुमको वैसा उगा हुआ ही वो दिखाई देगा। और नॉर्मली जो बैक्टीरियल कॉलोनी होती है वो उतना कलर शो नहीं करती, पर अगर हम किसी फंगस को ग्रो कर रहे हैं तो फंगस तो इतने सुंदर दिखते हैं, मतलब माइक्रोस्कोपिकली भी इतने सुंदर दिखते हैं, कॉलोनीज भी उनकी बहुत बेहतरीन शानदार दिखाई देती हैं। तो ये देखो आपकी हरी कलर की कॉलोनी दिखाई दे रही है। किसी भी फंगस का कलर देखकर हम ये बता सकते हैं कि फंगस कौन सा है। क्लियर है? आगे बढ़ें, ठीक है। चलिए अब इन चैप्टर 8, <clears throat> ठीक है, चैप्टर 8 में हमने पढ़ा कि माइक्रोब्स जो होते हैं, चैप्टर 8 में हमने पढ़ा कि जो माइक्रोब्स होते हैं वो बहुत सारी टाइप की बीमारियां कॉज करते हैं। सही बात है, आपने कौन कौन सी पढ़ी? बैक्टीरिया बीमारी, इतनी सारी बैक्टीरियल बीमारियां पढ़ी आपने, वायरसेस की बीमारी पढ़ी, प्रोटोजोअल की बीमारी पढ़ी, फंगस की बीमारी पढ़ी, मतलब जितनी भी बीमारी पढ़ी अल्टीमेटली माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से ही पढ़ी ना। They also cause the disease in animals and plant, ठीक है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एनिमल में बात हो रही है, प्लांट्स में भी बीमारियां कॉज करती हैं। बट <clears throat> मतलब but this should not make you think that all microbes are harmful. पर इसकी वजह से आपको ये नहीं सोचना कि सारे हार्मफुल ही हैं, बहुत सारे ऐसे भी हैं जो कि मैन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। Some of the important contribution of microbes जो है वो इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे बच्चों, ठीक है। So introductory part is done, ठीक है। हमको इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ना है बच्चों एक बार फिर से देख लेते हैं। इस चैप्टर में हमको पढ़ना है कौन कौन सी जगहों पर हम माइक्रोब्स का इस्तेमाल करते हैं और किस कौन से माइक्रोब्स का इस्तेमाल करते हैं और उनको यूज़ करके हम क्या बनाते हैं। तो सबसे पहले हमको माइक्रोब का यूज़ देखना है हाउस होल्ड में, ठीक है, क्योंकि घर जो है उसको छोड़कर इंडस्ट्रीज में जाने का पहले कोई मतलब नहीं है। पहले आप घर पे देखो कि क्या यूज़ कर रहे हो, ठीक है। जैसे आप कर्ड बनाने में माइक्रोब का इस्तेमाल बताऊंगी, इडली डोसा बनाने में, चीज़ बनाने में, ठीक है, और जलेबी, टॉडी, ये सब बनाने में हम लोग जो हाउस होल्ड में इस्तेमाल करते हैं। और ये कहानी मैं आपको नेक्स्ट क्लास में पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो इस चैप्टर में मुझे बहुत ज़्यादा लेक्चर बिल्कुल भी नहीं लगेंगे। ये बहुत ही क्यूट सा, छोटा सा, सुंदर सा, प्यारा सा, नन्हा मुन्ना सा चैप्टर है। जल्दी से इसको कंप्लीट करेंगे और थर्ड चैप्टर में कूद जाएंगे। सो आपको मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि इंट्रोडक्टरी पार्ट और इस चैप्टर का ओवरव्यू समझ में आ गया होगा कि कैसे बैक्टीरिया उगाते हैं, पेट्री डिश क्या होती है, किसको कल्चर कर सकते हैं, किसको नहीं कल्चर कर सकते हैं, किस चैप्टर में हमको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। तो अगर ऐसे ही आप मेरे बहुत अच्छे लेक्चर चाहते हैं तो क्यों नहीं आते हैं Magnet Brains वेबसाइट पे, वहां जाइए, class 12th पे क्लिक करिए, क्लिक करने के बाद आपको मेरे सारे लेक्चर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। प्लेलिस्ट पे क्लिक करिए और लेक्चर से देखो नया अपडेटेड वर्जन है ये मेरा, ठीक है। तो पहले पुराना वाला लगा था, अभी health and disease term 2 वाला ही लगा दिया मैंने। सो आपको मिल जाएगी सारी कहानी। और एक बात और बता दो, जिन बच्चों को ये प्रॉब्लम है ना नीट में आएगा कि नहीं, नीट के लेवल का है, सब नीट के लेवल का है और वही पढ़ा रही हूँ जो नीट में आएगा ही आएगा, ठीक है। So this is it, I hope you learn and enjoy the session. See you in the next amazing lecture मेरे प्यारे बच्चों। तब तक thank you so much and bye bye.